राधे राधे मेरे प्यारे भाईयों बेहनों माताओं वाबंधूं संसकार की बाते चैनल में आपका स्वागत है बंधूं आज एकाशी के दिन मैं आपको सुनाने जा रही हूँ गजेंद्र मोक्ष की कथा बंधूं एकाशी के दिन गजेंद्र मोक्ष की कथा सुनने मात्र से भगवान शी विश्णूं आपकी हर छेत्र में रक्षा करेंगे बंधूं भगवान विश्णूं आप पर आने वाले संकटा से आपकी रक्षा करेंगे बंधो एकाशिक के दिन गजेंद्र मुक्ष की कथा को आवश्य सुने सच्चे भाव से और एकागर चित होकर सुने बंधो यदि आपने हमारे चैनल संस्कार की बातें अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जिरूर करें और बेल आइकन दवाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी साबसे पहले हो सके बंधो वीडियो को पूरी सुने सुनने के बाद कमेंट बोक्स में जै विश्नु भगवान जरूर लिखें बोलो विश्नु भगवान की जै हो शेष शुक्तेवची ने कहा बुद्धी के द्वारा निश्चे करके तथा मन को रिदे प्रदेश में स्थिर करके वह गजराज अपने पुर्व जनम में सीख कर कंठस्ट किये हुई सरफ शेष एवं बार बार दोहराने योग्य निमन लिखिस्तोत का मन ही मन पाट करने लगा गजराज ने कहा जिन के प्रवेश करने पर अत्वा जिन की चेतना को प्राप्ट करने पर ये जड़ श्रीर और मन आधि भी चेतन बन जाते हैं अर्था चेतन की भांती विवहार करने लगते हैं ओम शबत के द्वारा लक्षित समपूरन श्रीरों में प्रक्रिती एवं पुरुष रूप से प्रविष्ट हुए उन सरफ समर्थ प्रमेश्वर को हम मन ही मन नमन करते हैं जिसके आधार पर यह विश्वतिका है जिनसे यह उत्पन है जिनोंने इसकी रचना की है जो स्वयम ही इसके रूप में प्रगठ है फिर भी जो इस त्रिश्य जगत से एवं उसकी कारण भूता प्रक्रिती से सरफ था परे एवं शेष्ठ हैं उन अपने आप पैदा हुए अर्था स्वयमभू बने हुए भगवान की मैं शरन लेता हूँ अपने संकल्प शक्ति के द्वारा अपने ही स्वरूप में रचे हुए और इसी लिए शिष्ठी काल में प्रगठ और प्रलै काल में उसी प्रकार अप्रकट रहने वाले इस शास्त्र प्रसिद्ध कारें कारण रूप जगत को जो अकुंठी त्रिष्टी होने के कारण साक्षी रूप से देखते रहते हैं और उनसे लिप्त नहीं होते वे जप्षू आदि प्रकाशकों के भी परम प्रकाशक प्रभू मेरी रक्षा करें समय के प्रवाह से संपूरन लोगों के एवं प्रम आदि लोग पालों के पंच भूतों में प्रवेश कर जाने पर पंच भूतों से लेकर महत्त्व प्रयंत संपूरन कारणों के उनकी परम कारण रूप प्रक्रिती में लीन हो जाने पर उस समय दुर्गे तथा अपार अं के परे अपने परमधाम में जो सर्व व्यापक भगवान सब और प्रकाशित रहते हैं वे प्रभु मेरी रख्षा करें बिन बिन रूपों में नाट्टे करने वाले अभिनेता के वास्त्रिक स्वरूप को जिस प्रकार सधारन दश्चक नहीं जान पाते उसी प्रकार सत्व प्रधान देपता अत्वा रिशी भी जिनके स्वरूप को नहीं जानते फिर दूसरा सधारन जीव तो कौन जान सकता है अत्वा बर्नन कर सकता है ऐसे वे दुर्गम चिरित्र वाले प्रभु मेरी रख्षा करें आसकती सर्वथा छूटे हुए संपूरन प्रानियों में आ इच्छा से वन में रहकर अखंड ब्रमचारे आदी अलोकिक वर्तों का पालन करते हैं वे प्रभु ही मेरी गती हैं जिनका हमारी तरह करम के कारणवर्ष ना तो जनम होता है ना जिनके द्वारा एंका द्वारा प्रेडित करम ही होते हैं जिनके निर्गुन सरूप का ना तो कोई नाम है ना रूप फिर भी जो समय अनुसार जगत की शिष्टी एवं प्रले के लिए अपनी इच्छा से जनम आधी को स्विकार करते हैं उन अनन्द शक्ति संपन पर ब्रह्म परमेश्वर को नमस्कार है और प्राकृत अकार रही अनेकों आकार वाले अध्भुत कर भगवान को बार बार नमस्कार है स्वयम प्रकाश साक्षी परमात्मा को नमस्कार है उन प्रभू को जो मन वानी चित वृतियों से सरफ्था परे हैं उनको बार बार नमस्कार है विवेग को पुरुष्ट के द्वारा सत्वगुन विश्षित निवृती धरम के आचरन से प्रापत होने योग्य सुख के देने वाले और मोक्ष सुख की अनुभूती रूप उस प्रभू को नमस्कार है सद्व गुन को स्विकार करके शान्त, रजगुन को स्विकार करके घोर, तमो गुन को स्विकार करके मूड की भाती प्रतीत होने वाले भेद रहित, सदा संभाव सिस्थित, ज्यान घन उन प्रभू को नमसकार है श्रीर्वा इंद्रियों आदि के समुदाए रूप, सम्पूरन पिंडो के ज्याता सब के स्वामी साक्षी रूप आप को नमसकार है सब के अंतर्यामी, प्रकृती के भी परमकारन, किंतु स्वयम कारन रहित उस प्रभू को नमस्कार है समपूरन इंद्रियों एवं उनके विश्यों के ज्याता, स्वस्थ प्रतीतियों के कारन रूप, समपूरन जड़ प्रपंच, एवं सब की मूल भूता अविध्या के द्वारा सूचित होने वाले, समपूरन विश्यों में अविध्या रूप से भासने वाले आपको नमस्का सब के कारण किंटू स्वयम कारण रहित कारण होने पर भी प्रिनाम रहित होने के कारण अन्य कारनों से विलक्षन कारण आपको बारंबार नमस्कार है संपूरण वेदों शास्त्रों के परमतात परे, मोक्ष रूप एवं शेष्ट पूरुषों की परंगती भगवान को नमस्कार है जो त्रिगुन रूप काश्टों में छिपे हुई ज्यान में अगनी है उक्त गुनों में हलचल होने पर जिनके मन में शिष्टी रचने की बाहरे विजी जाकरत हो जाती है आत्म तक्व की भावना के द्वारा विधी निश्येद रूप शास्त्र से उपर उठे हुए ज्यानी महात्माओं में जो स्वेम प्रकाशित रहते हैं उन प्रभू को मैं धमस्कार करता हूँ मुझ जैसे शर्नागत पशु दुल्ल अर्थात अविध्या ग्रस्ट जीव की अविध्या रूप फांसी को सदा के लिए पूर्ण रूप से काड़ देने वाले अत्यदिक द्यालू दयाक करने में कभी आलस्चे ना करने वाले नित्यमुक्त प्रभू को नमस्कार है अपने आंशसे संपूरन जीवों के मन में अंतर्यामी रूप से प्रगट रहने वाले सरवनियंता अनन्द प्रमात्मा को आपको नमस्कार है श्रीर, पुत्र, मित्र, घर, संपत्ति, एवं कुटुम्भियों में असक्त लोगों के द्वारा कटिंता से प्राप्त होने वाले मुक्त पुरुशों के द्वारा रिदय में निरमतर चिंतन करने वाले क्या आंसरूप सरवस्मर्थ भगवान आपको नमस्कार है जिने धरम, मनों वांचित भोग, धन और मुक्ष की कामना से भजने वाले लोग अपनी मन चाही गती पा लेते हैं अपितु जो उन्हें अनेग परकार के आयाचित भोग, अविनाशी पाशर श्रीर भी देते हैं वे अतिशे देयालू प्रभू मुझे इस विबत्ती से सदा के लिए उबार लें जिनके अनन्य भक्त जो वस्तुते एकमत उन भगवान को ही शरन है जो धरम, अर्थ, आदिर किसी भी पदाव को नहीं चाहाते अपितो उन्हे के परम मंगल में एवं अत्यांत विलक्षन चरित्रों का गान करते हुए आनन्द के सागर में गोते लगाते रहते हैं उन अविनाशी, सरव व्यापक, सरव शेष्ट, भ्रमा आदि देवों के भी नियामत अभप्तों के लिए अप्रकट होने पर भी भक्ती योग द्वारा प्राप्त करने योग्यें अत्यांत निकट होने पर भी माया के आध्रन के कारण अत्यांत धूर प्रतीध होने वाले इंद्रियों के द्वारा अकम में अत्यांत दुर्विक्ये और अंत्रहित किन्तु सब के आधी कारण सब और से परिपूर्ण उन भगवान की मेस्तुदी करता हूं ब्रह्मादी समस्त देवता, चारों वेथ, संपूरं चराचर समस्त जीव अक्रिजी के भेश से जिनके अर्ध्यन छुद्र अंश के द्वारा रचे गए हैं जिस प्रकार प्रच्वलित अगनी से लप्टें, सोरे से किन्ने बार बार निकलती हैं और पुन्हे अपने कारण में लीन हो जाती हैं उसी प्रकार बुद्धी, मन, इंद्रिया, नाना योनियों में उत्पन होने वाले श्रीर, एवं यह गुन्द में प्रपंच जिन स्वयम प्रकाश आत्मा से प्रगट होता है, उन्हें उन्हें में लीन हो जाता है वे भगवान वास्तब में ना तो देवता है, ना असुर, ना मनुष्य, ना तिर्यव, ना वे इस्त्री, ना पुरुष, ना नुपुन्सक ही हैं, ना वे कोई जीव, जिनका इन तीनों हे श्रीरियों में समावेश ना हो सके ना वे गुन है, ना करां, ना कारें है, ना कारन ही है, सब का निशेध हो जाने पर जो कुछ बचा रहता है, वही उनका स्वरूप है, वे ही सब कुछ हैं, ऐसे भगवान मेरे उधार के लिए अविर्भूत हों मैं इस ग्रहा के चंगुल से छूड़ कर जीवित रहना नहीं चाहता, क्योंकि भीतर और बाहर सब और से अज्ञान के द्वारा ठके हुए, उस हाथी के श्रीर से मुझे क्या लेना देना है मैं तो आत्मा के प्रकाश को ढख देने वाले उस अज्ञान की निव्रिदी चाहता हूँ, जिसका कालकरम से अपने आपनाश नहीं होता, अभी तो भगवान की दया से अत्वा ज्ञान के उदय से होता है इस प्रकार मौक्ष का अभिलाशी में विश्व के रचिता सयम विश्व के रूप में प्रगड तथा विश्व से सरवथा परे विश्व को खिलोना बना कर खेलने वाले विश्व में आतम रूप से व्याप अजन्मा सरव व्यापक एमंप्रापत होने योग के वस्त्वो में सरफ शेष्ट स्री भगवान को प्रणाम करता हूं उनकी शरन में हूं जिनों ने भगवत भगती रूप योग के द्वारा कर्मों को जला डाला है वे योगी लोग उसी योग के द्वारा शुद्ध किये हुए उन अपने रिदय में जिने प्रगट हुआ देखते हैं उन योगिश्वर भगवान को नमस्कार करता हूं जिनकी त्रिगुन आत्मक शक्तियों का राग रूप वेख असह है जो संपूरन इंद्रियों के विश्य रूप में प्रतीत हो रहे हैं जिनकी इंद्रियां विश्यों में ही रजी बची रहती हैं ऐसे लोगों को जिन का मार् उन शर्ना गत्रक्षक एवं अपार शक्तिशाली आपको बार बार नमस्कार है जिनकी अविद्या नाम शक्ति के कारे रूप एंकार से ढके हुए अपने स्वरूप को यह जीव जान नहीं पाता उन अपार महिमावले भगवान की मैं शरन में हूं शीशुक देव जी ने क जिसने पुर्वक्त प्रकार से भवान के भेद रहित निराकार स्वरूप का वर्नन किया है उस गजराज के स्मीव जब ब्रह्मा आदी कोई भी देवता नहीं आये जो भिन भिन प्रकार के विशिष्ट विग्रहों को ही अपना स्वरूप मानते हैं तब साक्षा शीहरी ज अब देव सरूप हैं प्रगट हो गई उप्युक्त गजराज को इस प्रकार दुखित देख कर सथा उसके द्वारा गाई फुस्तुति को सुनकर सुदर्शन चक्रधारी चक्ताधार भगवान इच्छा अनुरूप वेग से चलने वाले गरुट ची की पीट पर सवार हो करते हुए देवताओं के साथ ततकाल उस्तान पर पहुँच गए जहां पर वेह हाथी था स्रोवर के भीतर महाबली ग्रहा के द्वारा पकड़े जाने पर दुखी हुए उस हाथी ने अकाश मिकरुड की पीट पर चक्र को उठाई हुए भगवान शीहरी को देखकर अपन आपको नमस्कार है यह वाक्य कहा उसे पीडित देखकर अजन्मा शीहरी एका एक घरुड को छोड़कर नीचे स्रोवर पर उतर आए वेदया से प्रेरिध हो ग्रहा सहित उस गजराज को ततकाल स्रोवर से बहाल निकाल लाए और देवताओं के देखते देखते अपने चक अपर से उस ग्रहा का मुख काट कर उसके चंगुल से हाथी को उबार लिया बोलो विश्नु भगवान की छे रादे रादे जै श्री कृष्णा बंधों यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें धन्यवाद